हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन बनाने में बहुत ही आसान है। इस डिज़ाइन को आप जेंट्स sweater, बच्चों के sweater, ladies cardigan, jacket, girls top, frock, kurti, cap, muffler, baby blanket किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती है। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको पाँच के मल्टीपल फंदे लेने होंगे। इसमें कोई भी फंदा एक्स्ट्रा नहीं लेना है। पाँच के मल्टीपल देखिए, आप इसमें पाँच फंदे गिन लीजिए, फिर से पाँच, फिर से पाँच, लास्ट तक आपके पाँच पाँच ही फंदे होने चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है और सिर्फ चार सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। बॉर्डर के बाद अगर आपको किसी प्रोजेक्ट पर फंदे बढ़ाने हों तो आप इसमें उल्टी साइड से फंदे बढ़ा लीजिए, सीधी साइड से ये डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। तो फ्रेंड, जो डिज़ाइन की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई, वही पहली सिलाई मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ। तो डिज़ाइन को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं तीस फंदे, पाँच के मल्टीपल, इसमें कोई फंदा एक्स्ट्रा नहीं है। डिजाइन की पहली सिलाई और सीधी साइड पर आप अपनी sweater jacket के लिए कोई भी बॉर्डर बनाइए, उसके बाद सीधी साइड से डिजाइन को शुरू कीजिए। पहला फंदा हमारा एज स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। एज स्टिच के बाद आप एक फंदा और उल्टा बुन लीजिए। तो ये दो फंदे बनाने के बाद अब यहाँ से हमारा डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो अब आप धागे को पीछे कर लीजिए और ये देखिए, ये जो एक फंदा है, इस फंदे को हमें सीधा बुनना है, लेकिन जो सिलाई के ऊपर फंदा है इसे हम छोड़ देंगे। इसके नीचे वाले होल में सिलाई डालेंगे और इसको हम ऐसे सीधा बुनेंगे और फंदे को सिलाई से उतार देंगे। जब हम ऐसे फंदे को सीधा बुनते हैं तो ये चैन मोटी बनती है। अब धागा अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। ये स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़कर ये जो हमने पांच फंदे का डिजाइन बनाया, अब इसी को बार-बार रिपीट करना है। तो ध्यान से देखिए, धागा पीछे करेंगे, इस फंदे को हमें सीधा बुनना है। सिलाई के ऊपर वाले फंदे को छोड़कर इसके नीचे वाले छेद में सिलाई डालेंगे। इस फंदे को हम ऐसे सीधा बुनेंगे और सिलाई से उतार देंगे। धागा अपनी तरफ, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर से यही पांच फंदे का डिजाइन बनाना है। धागे को पीछे कर लीजिए। ये जो फंदा है सिलाई वाले को छोड़कर उसके नीचे वाले छेद में सिलाई डालिए और इस फंदे को सीधा बनाकर उतार दीजिए। अब हम धागा अपनी तरफ करेंगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर से यही पांच फंदे का डिजाइन बनाएंगे। धागा पीछे, एक फंदा हमें सीधा बुनना है। सिलाई के ऊपर वाले फंदे को छोड़कर उसके नीचे वाले छेद में सिलाई डालेंगे और इसको हम ऐसे सीधा बुनकर उतार देंगे। फिर धागा अपनी तरफ और चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर से यही डिजाइन रिपीट करना है। धागा पीछे, एक फंदा सीधा बनाना है। इस फंदे को छोड़ के नीचे वाले छेद में सिलाई डालेंगे, फंदे को ऐसे सीधा बुनेंगे और सिलाई से उतार देंगे। धागा अपनी तरफ, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। आपके जितने भी फंदे हों यही डिजाइन बार बार रिपीट करते जाइए। लास्ट में आपके तीन फंदे बचेंगे। धागा पीछे, एक फंदे को हम सीधा बनाएंगे। तो सिलाई के ऊपर वाले फंदे को छोड़कर नीचे वाले छेद में सिलाई डालकर इसको सीधा बुनेंगे और फिर लास्ट वाले दो फंदों को हम उल्टा बुन देंगे। अगर आपको फंदा स्लिप करना हो तो सीधा बुन लीजिए। तो पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई। दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर, उल्टी साइड पर देखिए जो फंदे इधर उल्टे हैं वो इधर सीधे, जो इधर सीधे हैं वो इधर उल्टे, और साइड के जो दोनों हैं इनमें आप देख लीजिए स्लिप करना है या उल्टे बुनने हैं। तो ये स्टार्टिंग वाले दो फंदे हम दोनों साइड से उल्टे ही बुन रहे हैं। अब देखिए ये वाला फंदा इधर सीधा है तो यहाँ से हमारा डिजाइन शुरू हो रहा है। तो इन दो फंदे के बाद देखिए ये एक उल्टा हो गया, यानी टोटल हमारे तीन फंदे उल्टे आ गए। धागा पीछे करेंगे और चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर हम धागा अपनी तरफ करेंगे और ये स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा जो डिजाइन बना है एक उल्टा चार सीधे, इसी को रिपीट करते जाएंगे। एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागा अपनी तरफ कर लेंगे और यहाँ पर हमारा चार फंदे सीधे बुनने के बाद एक फंदा उल्टा आ जाएगा। फिर से हम डिजाइन को रिपीट करेंगे। एक उल्टा हो गया, एक सीधा, दूसरा, तीसरा और ये चौथा, चार फंदे सीधे हो गए। फिर से हम अपने डिजाइन को बनाएंगे। एक फंदा उल्टा और चार सीधे। देखिए एक, दो, तीन और ये चार। पूरी सिलाई में आपने ऐसे ही बनाना है उल्टी साइड से। एक फंदा हमारा उल्टा है और चार फंदे हमारे सीधे हैं। और लास्ट में देखिए आपके तीन फंदे बचेंगे, इन तीनों को आप उल्टा बुन दीजिए। स्टार्टिंग में भी आपके तीन उल्टे आ गए हैं और लास्ट में भी आपके तीन उल्टे आ गए हैं। तो दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर, तीसरी सिलाई को आप ध्यान से देखिएगा कि कैसे बनानी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सिलाई है ये।
पहला फंदा एज स्टिच और दूसरा फंदा भी उल्टा, तो दो फंदे उल्टे हो गए। धागा पीछे, यहाँ से अब हम डिजाइन को बनाएंगे। तो सिलाई के ऊपर वाले फंदे को छोड़ देंगे, नीचे वाले छेद में सिलाई डालकर फंदे को सीधा बुनेंगे और सिलाई से उतार देंगे। अब धागा अपनी तरफ कीजिए। ये जो चार फंदे उल्टे हैं इसमें से एक फंदा आप उल्टा बुनिए, धागा पीछे, बीच के दो फंदे आप सीधे बनाइए, धागा अपनी तरफ करके एक फंदा उल्टा। अब देखिए ये जो स्टार्टिंग के दो फंदे हैं इनको छोड़ के एक सीधा, एक उल्टा, दो सीधे, एक उल्टा, यही पांच फंदे का डिजाइन बार बार बनाते जाना। तो ध्यान से देखिए, इस फंदे को सीधा बुनना है लेकिन नीचे वाले छेद में सिलाई डालकर सीधा बुनकर उतार दीजिए। फिर धागा अपनी तरफ, चार में से एक उल्टा, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा। फिर से इसी डिजाइन को बनाएंगे। इस फंदे को सीधा बुनना है, नीचे वाले छेद में सिलाई डालेंगे और फंदे को सीधा बुन के उतार देंगे। फिर धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा। फिर से इसी डिजाइन को बनाएंगे। इस फंदे को सीधा बुनना है लेकिन नीचे वाले छेद में सिलाई डालकर इसे सीधा बुनेंगे। एक उल्टा, दो फंदे ये बीच के सीधे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा। फिर से इसी डिजाइन को बनाएंगे। नीचे वाले छेद में सिलाई डालकर इस एक फंदे को सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ, एक उल्टा। यही पांच पांच फंदे का डिजाइन बनाते जाइए। लास्ट में है तीन फंदे, इस फंदे को नीचे वाले छेद में सिलाई डालकर सीधा बुनेंगे और लास्ट के दो फंदे उल्टे। तो यहाँ पर हमारे डिजाइन की तीन सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए इसकी चौथी सिलाई और उल्टी साइड पर। जो फंदे सीधी साइड पर उल्टे हैं वो इधर सीधे, जो उधर सीधे वो इधर उल्टे। तो ये स्टार्टिंग के तो तीन फंदे आपके उल्टे ही आ जाएंगे, क्योंकि दो तो हमने कोने पर उल्टे रखे हैं एज स्टिच और एक एक्स्ट्रा। ये हमारा इधर सीधा है तो इधर से उल्टा हो गया। अब धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, दो उल्टे और धागा पीछे, एक सीधा। ये स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़कर एक उल्टा, एक सीधा, दो उल्टे, एक सीधा, यही पांच फंदे का डिजाइन आप बार बार बनाते जाइए। तो देखिए, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक सीधा, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा। फिर से इसी डिजाइन को बनाएंगे। एक उल्टा, धागा पीछे, एक सीधा, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा। यानी जो फंदे आपको जैसे दिखाई दे रहे हैं वैसे ही आपको बुनने हैं।
सीधे हैं तो आप सीधे बनाइए और उल्टे हैं तो आप उल्टे बनाइए। यही डिजाइन है, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, बीच वाले दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा। यहाँ से यहाँ तक हमारा पांच फंदे का डिजाइन होता है। यही बार बार रिपीट करना है। लास्ट में बचेंगे तीन फंदे, इनको आप उल्टा बना दीजिए। तो फ्रेंड्स, चार सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। इन्हीं चार चार सिलाइयों को आप बार बार रिपीट करते जाइए। बहुत ही सुंदर सा, बहुत ही आसान सा आपका डिजाइन बनता चला जाएगा। किसी भी तरह की ऊन में, किसी भी तरह के कलर्स में बनाइए, सब तरह से बहुत सुंदर लगता है। किसी भी प्रोजेक्ट पर आप इसे डाल सकती हैं। नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग के लिए स्टार्टिंग के दो फंदे उल्टे, इसको आप नीचे वाले छेद में से सीधा बनाइए, चार उल्टे, बस यही डिज़ाइन रिपीट करना है। अगर फिर भी डिज़ाइन को रिपीट करने में कोई प्रॉब्लम आती है तो आप वीडियो को बैक कर लीजिए और पहली सिलाई से इसके ऊपर बुनना शुरू कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। और अगर आप चैनल पर न्यू जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का ऑल पर प्रेस कर दीजिए, ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.